हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक सिंपल सी barfi की recipe जो आसानी से सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बन सकती है। बहुत ही टेस्टी और यमी बनी है जो हमने हमारे तरीके से बनाया है। तो आज बनाएँगे हम कस्टर्ड की barfi. बहुत ही आसान है इसको बनाना और बहुत ही यम्मी भी बनी है ये। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके घंटी के आइकॉन को टैप ज़रूर करें, इससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन तुरंत मिलती हैं। आपका स्वागत हो इस्तकबाल है moms food diary में। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे देखिए एक बोल लिया है। बोल में हम डालेंगे एक कटोरी custard पाउडर। तो हम यहाँ पे बना रहे हैं कस्टर्ड की barfi. तो सबसे पहले ये है, हमने कस्टर्ड का पाउडर लिया है एक कटोरी, जो कि एक कटोरी मतलब अगर आप उसको क्वांटिटी वाइज देखेंगे तो ये हो जाता है आपका सौ ग्राम। और हम यहाँ पे दो कटोरी इसमें पानी यूज़ करेंगे। इसका हमको घोल बनाना है। तो जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, एक कटोरी custard पाउडर में हमको दो कटोरी पानी ऐड करके इसका एक बहुत ही फाइन घोल बनाना है। ना कोई उसमें लम्स होने चाहिए। तो इसको हम, मैं आपको, आपको आगे दिखाऊँगा, प्लीज़ एंड तक वॉच कीजिएगा, recipe को देखिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको जैसे जैसे इंग्रेडिएंट्स लिस्ट है वो बताते जाऊँगा। तो हम इसको मिक्स करते जाएँगे और हमको जैसे मैं आपको बता रहा था, हमको एकदम फाइन इसका घोल चाहिए, कोई भी इसमें लम्स नहीं होने चाहिए, ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। इसको हम घुमाते हुए बेस में, इसको घुमाते हुए इसको, इसका एक बहुत ही फाइन घोल बना लेंगे। और दूसरी तरफ हम यहाँ पे जो हमने गुड़ है हमारी, उसको हम तैयारी कर लेंगे गुड़ की। तो यहाँ पे हमने शक्कर यूज़ नहीं किया, हमने गुड़ यूज़ किया है। तो हम यहाँ पे गुड़ को, गुड़ का घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने गुड़ को अच्छी तरीके से कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर लिया है। और यहाँ पे हमने दो कटोरी गुड़ यूज़ किया है। दो कटोरी मतलब 200 ग्राम गुड़। तो अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है तो आप यही सेम टू सेम recipe में सिर्फ गुड़ की जगह पे सेम क्वान्टिटी शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम दो कटोरी पानी डालेंगे इसमें, दो कटोरी गुड़ में दो कटोरी पानी डाल के इसको हम घोल बना लेंगे। जैसे मैं आपको बता रहा था, यहाँ पे अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे शक्कर भी यूज़, शक्कर यानी कि चीनी भी यूज़ कर सकते हैं इस recipe में। और दो कप यानी कि जो हमने दो कटोरी है वो पानी यहाँ पे डाला है। जो हमने दो कटोरी गुड़ को दो कटोरी यहाँ पे हमने पानी ऐड करके इसको हम गुड़ का सिरप नहीं बनाएँगे, हमको सिर्फ गुड़ को पिघलाना है। तो गुड़ का सिरप मतलब क्या होता है कि उसको बहुत ज़्यादा पका के उसका हम तार देखते हैं, कंसिस्टेंसी देखते हैं, तो वो हमको यहाँ पे नहीं चाहिए। सिर्फ हमको यहाँ पे गुड़ को पिघलाना है, यानी कि गुड़ का एक घोल बनाना है। आँच पूरी होगी और हम इसको घुमाते हुए ये इसमें डिजॉल्व हो जाएगा गुड़। इसके बाद जो है हमारा जो custard पाउडर का जो घोल हमने बनाकर रखा है वो अब हम उसमें इस पैन में शामिल कर देंगे। तो ये हमारा, ये हमारी पैन जो है, हमारा डिश की जो हमारी जो recipe है ये इसमें बनेगी। तो यहाँ पे देखिए जो गुड़ बिल्कुल ही घुल चुका है पानी में, गुड़ का घोल बन चुका है। लो फ्लेम पे हमने शुरू में थोड़ा हाई फ्लेम पे रखने के बाद तो लो फ्लेम पे हमने उसको घुमाते गए, तो ये हमारा गुड़ का जो घोल है तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे custard पाउडर का घोल। तो दोस्तों जैसे मैं आपको बता रहा था, यहाँ पे थोड़ी देर रखते हैं तो आप उसके नीचे जो बेस में उसके लम्स बनते हैं तो जो हमको बिल्कुल ही नहीं चाहिए, इसलिए हम और एक बार बड़े से स्पून से इसको नीचे बेस में घुमाते हुए इसको और एक कंप्लीट फाइन घोल बना लेंगे। उसके बाद ये धीरे धीरे करके हमारे पैन में शामिल कर देंगे। तो अब हमारे गुड़ के घोल में हमारा custard पाउडर का घोल मिक्स करते जाएँगे हम स्लोली स्लोली, यानी कि धीरे धीरे से इसको हम इसमें ऐड करेंगे। तो आज हम बना रहे हैं कस्टर्ड की barfi, जो बहुत ही सिंपल स्वीट है और जल्दी आसानी से भी बन जाती है, जो सिंपल इंग्रेडिएंट्स है इसके। और यहाँ पे अब हम इसको मिक्स करते हुए यहाँ पे हमने फ्लेम को मीडियम रखा है। हम हम उसको एक बात ध्यान में यहाँ पे ये रखेंगे कि हम जो इसका बेस है, हमको बेस को चलाते रहना है इसको। ये जमते जाएगा, ये जमने लगेगा और ये इसका जो लिक्विड स्टेट है वो कम होता जाएगा। तो हम इसको घुमाते जाएँगे। आँच को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। तकरीबन 12 मिनट में ये पूरी तरीके से सेट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा ये जैसे इसका ये जमना शुरू हो चुका है और ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। तो इसको हम फिर से घुमाते रहेंगे। दोस्तों ये 12 से 15 मिनट भी लगते हैं इसको। तो आप इसको जैसे ही वो इसका जम जाएगा ये, तो आप यहाँ पे हम फ्लेम को लो फ्लेम कर देंगे। यहाँ पे देखिए किस तरीके से ये रेडी हो चुका है, जम चुका है ये। तो इसमें अब हम घी शामिल करेंगे। यहाँ पे देखिए ये तैयार हो चुका है, जम चुका है। अब हम यहाँ पे घी ऐड करेंगे। हमने टोटल यहाँ पे घी की क्वांटिटी जो है 50 ग्राम ऐड की है। हम बारी बारी करके इसको ऐड करते जाएँगे और उसको मिक्स करते जाएँगे। तो हम लो फ्लेम पे रख के इसको घुमाते जाएँगे जब तक ये घी ऐड हो जाएगा। उसके बाद हम फिर से घी ऐड करेंगे। और जो टोटल क्वांटिटी हमने यहाँ पे घी यानी कि क्लेरिफाइड बटर जो होता है, यहाँ पे ये जो घी है ये काऊ घी है, मतलब जो दूध का घी होता है वो घी हमने यूज़ किया है। तो यहाँ पे टोटल क्वांटिटी घी की 50 ग्राम है। तो उससे क्या होगा कि घी पकते जाएगा और हम उसको शामिल करते जाएँगे। तो एक बार ये कम्प्लीटली मिक्स होने के बाद फिर से हम उसमें घी ऐड करेंगे। तो ये जो हम बेसिकली बना रहे हैं ये हलवा बन रहा है। हलवा घी की ऐड करने के बाद तैयार होता जाएगा और उसके बाद हम उसकी barfi बनाएँगे। तो ये हम उसको मिक्स करने के बाद एक बार हमको जब लगेगा कि ये कम्प्लीटली मिक्स हो चुका है घी, तो हम बाकी का जो घी है उसमें ऐड करेंगे। तो लो फ्लेम होगा, हम उसको घुमाते जाएँगे। ये बाकी का घी हमने ऐड कर दिया है। तो टोटल इसमें क्वांटिटी जो लगी है घी की वो है 50 ग्राम। इसमें हमने यहाँ पे फ्लेवर के लिए इसमें इलायची पाउडर यूज़ किया है। और अब हमने आखिर जो हमारा लास्ट घी था वो ऐड कर दिया है। ये हो चुका है पूरा क्वांटिटी यानी कि 50 ग्राम फाइनली हो चुका है मिक्स। इसको हम लो फ्लेम पे ये फाइनल हम इसको घुमा रहे हैं ताकि ये जो इसमें जो लिक्विड इसका कम होता जाए और ये जमता जाए और घी इसको पूरे जो हलवे को एब्जॉर्ब करके ये बहुत ही टेस्टी बन जाता है, यकीन मानिएगा। बहुत ही सिंपल सा recipe है ये barfi की। अभी हमने यहाँ पे एक स्पून इलायची का पाउडर ऐड कर दिया, यानी कि इलायची का पाउडर यानी कि कार्डमम पाउडर हमने इसमें शामिल कर दिया है। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, इससे अच्छा एक फ्लेवर आता है। तो ये हमारा barfi का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। ऑलमोस्ट रेडी है ये। अब हम यहाँ पे हमने आठ से दस काजुओं को बारीक चॉप कर लिया है, उसमें ऐड कर देंगे। हमने यहाँ पे टोटल दो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, एक काजू और एक बादाम। काजू हमने अभी ऐड कर दिया और बादाम हम एंड में गार्निश करने के टाइम पे इसको ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। और दूसरी तरफ़ हमने एक प्लेट को घी लगाकर रेडी करके रखा है, जो हम प्लेट में इसको ऐड करेंगे और उसको वहाँ पे सेट करेंगे। तो मैं आपको कंप्लीट दिखाऊँगा। बहुत ही सिंपल सी recipe है, जो हमने क्वांटिटी आपको बताई है उसी हिसाब से आप बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया बनती है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी है ये। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत ही स्टिकी हो चुका है ये, स्टिकी यानी कि स्टिकी तैयार हो चुका है। यहाँ पे देखिए कम्प्लीटली रेडी है ये। तो अब हमने एक प्लेट को, जैसे मैं आपको बताया था मैंने, एक प्लेट को हमने घी लगा लेना है। उसके बाद उसमें जो पैन का जो हमारा मिक्सचर है वो हम पैन प्लेट में ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने इसको प्लेट में ऐड कर देना है। धीरे धीरे से हम इसमें ऐड करेंगे और उसको सेट करना है हमको प्लेट में। हमने एक स्पैटुला से इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। कम्प्लीटली ये कवर होना चाहिए जो हमारी प्लेट है और इसको कंप्लीट हमको रूम टेम्परेचर पे इसको कम से कम एक से डेढ़ घंटा इसको ठंडा होना देना है। ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा रूम टेम्परेचर पे। तो हम ऊपर से हमने बादाम को लंबे साइज़ में बारीक चॉप कर लिया है, दस से पंद्रह हमने बादाम लिए हैं, उनको हमने चॉप करके उसके जो पीसीस हैं ऊपर से हमने गार्निश कर दिया है इसके। हम यहाँ पे एक छोटी कटोरी लेके इसको यहाँ पे देखिए, ये छोटी कटोरी से हम इसको और सेट करेंगे। अगर आपको इस barfi के गोल यानी कि राउंड पीसेस चाहिए तो इसी कटोरी से आप उसके पीसेस निकाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे स्क्वायर पीसेस निकाले। तो मैं आपको दिखाऊँगा आगे। तो आपको जैसा शेप चाहिए यहाँ पे देखिए, ये परफेक्टली सेट हो चुका है, मतलब ठंडा हो चुका है, आप देख रहे हैं। अब हम इसके पीसेस करना शुरू कर देंगे। हम इसको कट्स लगाएँगे यहाँ पे। एक साइड से होने के बाद उसको घुमाकर हम फिर से कट लगाएँगे ताकि ये हमको स्क्वायर शेप में मिल जाए। यहाँ पे देखिए इसका जो साइज़ हुआ है, हमको जो डिज़ायर है, हमको जो शेप चाहिए और जो उसकी विड्थ चाहिए कम्प्लीटली उसका उसी हिसाब से ये बना है। कलर भी अच्छा आया है इसका। और ये हमने बनाया है गुड़ से। अगर आपको गुड़ पसंद नहीं है तो आप सेम उसी तरीके से शक्कर भी इसमें ऐड करके ये कम्प्लीटली recipe उसी तरीके से बना सकते हैं। तो ये हमारा कस्टर्ड का जो हमारी barfi है तैयार हो चुकी है। इसको अब हम प्लेट में रख के सर्व करेंगे। दोस्तों ये हमने जो आपको क्वांटिटी बताई उसी को फॉलो कीजिएगा।
तो ये हमारी कस्टर्ड की barfi तैयार है। सिंपल सी recipe है और हमें ज़रूर नीचे कमेंट्स में बताया कि आपको कैसी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें इसको। हमारे website moms food diary dot com पर भी विजिट करें, हमारे फेसबुक और ट्विटर पेजेस पे भी आप विजिट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।